द्रिडता का महत्व संसार में हार वेक्ती कुछ न कुछ पानी का प्रेतन करता रेता है परन्तु अगर मन चाहा फल न मिले तो वो उदास हो जाता है कभी कभी तो अपियस से डर कर वेक्ती अपनी जीवन लिला ही समाप्त कर देता है परन्तु क्या ये उचित है बेशक नहीं बार-बार होने वाली हार या असफलताओ का मूल कारण है द्रिडता की कमी यदि मानव द्रिडता का दामन थाम ले तो जीवन में नया सवेरा हो सकता है क्योंकि वास्तों में ये वो करिश्माई छड़ी है जो अनहोनी को भी होनी में बदल देती है ये विजैश्री का वरन करने वाले योद्धा का एक शक्ति शाली हत्यार भी है द्रिडता को अपनाने वाला आसमर्थ से समर्थ बन जाता है ये ही एक चमत कारी गुन है जो शक्ति हिन को सरवशक्तिवान या निरवल को बलवान बना देता है ये हिम्मत हिन को आत्म विश्वासी बनाने वाली एक जादूई गुटी है और सासात अमर्द वाबी वास्तों में द्रिर्टा से असंभव लगने वाले कार्य संभव हो जाते हैं इसलिए बार-बार की हर से ठके नहीं परन्तु उनसे सबक ले और लगातार मेहनत करते रहे कार्य को किसी भी प्रतिफल की इच्छा के बगएर लगातार करते रहे जैसे दिवार पर चड़ने वाली नन्जी चीटी बार-बार गिरते आखिर दिवार पर चड़ ही जाती है ना ठीक ऐसे ही विपरीत बातों में सतत प्रेत्ने करने वाला आखिर सफल हो जाता है और यही है दिड़ता जब तक मनजिल न मिले तब तक कार्य करते रहना दिड़ता है बाधाओ से हारन मानना दिड़ता है जीवन के हर परिक्षा का ख़ुशी ख़ुशी से अंदतों सामना करना दिड़ता है सच पूछो तो दृड़ता सफलता की चावी है चावी महानवे ग्यानिक थॉमस अलवा एडिसन 999 बार बिजली का बल बनाने में असफल रहे लेकिन 1000 बार अपने इरादे पर दृड रहने के कारण ही वो बल बनाने में सफल हो गए अतहा दृड़ता को अपनाईए और सफलता को पाईए ऐसी हमारी आपके लिए हारदी शुप का अपनाए है कि अपनाईए है